हेलो एवरीवन, Poonam's Cookery में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे ये bakery style chocolate cake जो बहुत ही मस्त बना था और जब मैंने इसको घर पे बनाया था ना, सबने बहुत तारीफ़ किया। बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट रहेगा और ना आप जब इसको खाओगे ना तो मुंह में घुल जाएगा। तो आप इसको ज़रूर से ट्राई करना और हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक,share, subscribe भी करके जाना। छोटे छोटे टिप्स भी आपके साथ शेयर किए हैं तो पूरे वीडियो को एंड तक देखना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं Chocolate cake मैंने कैसे बनाया। तो सबसे पहले ना केक का बैटर बना लेते हैं। तो यहाँ पर ना आधा कप दूध में मैंने आधा कप चीनी को डिज़ोल्व कर लिया था, फिर एक बोल में ऐड कर दिया। इसमें वन फोर्थ कप डाला मैंने रिफाइंड ऑयल, जिसमें कोई स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं होगा। आधा चम्मच डाला इसमें वनीला एसेंस और तीनों चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स कर दिया। Then इसके ऊपर एक छन्नी रख देते हैं और इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। मैदा की जगह पर आप चाहो तो आटा का यूज़ कर सकते हो। एक चम्मच डालेंगे इसमें बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा और इसमें मैंने डाला है दो से तीन बड़े चम्मच कोकोआ पाउडर। ठीक है, एक पिंच इसमें नमक डाला है ताकि टेस्ट बहुत अच्छे से बैलेंस हो। इसको अच्छे से छान लेंगे हम ताकि अगर कोई गांठ वगैरह है निकल जाए वो मैदा से। ठीक है, अब इसको धीरे धीरे से मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करेंगे वरना बेकिंग सोडा और पाउडर का रिएक्शन ख़त्म हो जाता है। ठीक है, अब ना इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएंगे और फ्री और स्मूथ कंसिस्टेंसी का बैटर बना लेंगे। हाँ, और ना मैंने बैटर को बनाते समय चीनी नहीं डाला। मैंने क्या किया था, दूध में ही आधा कप चीनी डाल के डिज़ोल्व कर लिया था, जिससे कि मुझे शुगर पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो बैटर की ना कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होगी, ना ही बहुत ज़्यादा थिक होगी ना ही बहुत ज़्यादा पतली होगी। इस तरह से ना सेमी थिक बैटर बनाइएगा। और अब एक केक टिन को मैंने ग्रीस कर लिया था, बटर पेपर से लाइन कर दिया और इस बैटर को डाल दिया। इसके बाद ना एक प्री हीटेड बर्तन में मैंने इसको रख दिया था और इसको मैंने तीस से पैंतीस मिनट के लिए लो फ्लेम पर बेक किया था। ये सारे प्रोसीड्योर ना कॉमन होते हैं तो इसलिए ना मैं आपको ये सब ज़्यादा नहीं दिखा रही हूँ। ठीक है, पैंतीस मिनट के बाद मैंने चेक किया था, केक एकदम अच्छे से कुक हो गया था और ना यहाँ पे टूथपिक क्लीन निकल रहा था। तो बस मैंने गैस फ्लेम बंद किया, केक को बाहर निकाला, इसको ढक दिया और ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। जब तक केक ठंडा हो रहा था ना तब तक यहाँ पर क्रीम की भी तैयारी कर ली मैंने। तो यहाँ पर ना ट्रोपोलाइट का ये नियोट्रॉप क्रीम लिया है मैंने, ये भी काफ़ी अच्छा क्रीम है। आप चाहो तो कोई भी ब्रांड का ना व्हिपिंग क्रीम का यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर एकदम चिल्ड है हमारा क्रीम। इसको मैंने एक कप लिया पहले और फिर बोल में ऐड किया, फिर ना और आधा कप से थोड़ा सा कम लिया मैंने और उसको भी ऐड कर दिया। मतलब टोटल देखा जाए ना तो सवा कप के आसपास मैंने क्रीम को लिया था। चिल्ड है एकदम और मेल्टेड फॉर्म में लेना। ठीक है, अब ना क्या करना है, इलेक्ट्रिक बीटर को पहले लो स्पीड पे ऑन कीजिए और ना इसको दो मिनट तक बीट कीजिए। इसके बाद ना मैंने इसमें डाला दो चम्मच कोकोआ पाउडर और क्योंकि चॉकलेट वाला क्रीम बना रहे थे तो इसलिए कोको पाउडर ऐड किया। आप चाहो तो चॉकलेट गनाश को ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो ये आपकी मर्ज़ी है। और ना उसके बाद आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे और इसको बीट करेंगे, फिर एकदम हाई स्पीड पे तीन से चार मिनट के लिए बीट करेंगे। और जब तक इस तरह से स्टिफ पीक्स नहीं आ जाते या फिर स्पैचुला से जब आप क्रीम को लोगे और इसको टर्न करोगे तो क्रीम गिरेगा नहीं। चलो यार केक रेडी हो गया, क्रीम भी रेडी हो गया, ऑलमोस्ट सब चीज़ें डन है। अब ना केक को मॉइस्ट करने के लिए हम शुगर सिरप भी रेडी करेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने तीन से चार चम्मच पानी लिया, उसमें एक चम्मच चीनी डाला और आधा चम्मच ना कॉफ़ी डाल दिया, क्योंकि चॉकलेट के साथ ना कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है, इसलिए इसको मिक्स करके साइड में रख देंगे। अब ना डेकोरेशन की थोड़ी सी तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने 50 ग्राम डार्क कंपाउंड चॉकलेट लिया, इसको ना मेल्ट कर लेंगे। चाहो तो डबल बॉयलर प्रोसेस का यूज़ कर सकते हैं या फिर माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं, दो बार में, मतलब पहले तीस सेकेंड के लिए रखिएगा, फिर निकालिएगा, फिर तीस सेकेंड के लिए, ठीक है। वरना चॉकलेट का ना फ्रीज़ होने का चांसेस रहता है, फ्रीज़ नहीं सीज़ कहेंगे, सीज़ होने का चांसेस रहता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद एक मोल्ड में इस तरह से डाल देंगे और इसके बाद ना मोल्ड को एकदम अच्छे से टैप करेंगे, फिर फ्रिज में रख देंगे मोल्ड को दस मिनट के लिए लगभग, ताकि चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाए। और उसके बाद ना इसको इस तरह से निकाल लेंगे। तो ये डेकोरेशन ना बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही क्लासी सा लुक देता है और फैंसी सा भी, मतलब दोनों बहुत अच्छा है। तो ये रेडी हो गया है, साइड में रखते हैं। अब केक को असेंबल कर लेते हैं, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले ना केक को डीमोल्ड कर लीजिए। जब केक अच्छे से ठंडा हो जाए तो बटर पेपर को निकाल लीजिए। केक ना एकदम सॉफ्ट और मॉइस्ट बना है हमारा, बहुत अच्छे से फूला भी है। तो ना ये अब क्या करना है, ये जो ऊपर वाला लेयर है ना इसको कट करके निकाल लेंगे। आप चाहो तो इसको ऐसे ही खा लो यार, ये बहुत टेस्टी लगता है, ठीक है। अब ये जो बचा हुआ केक है ना इसको मैंने तीन पार्ट्स में कट कर लिया है। आप चाहो तो दो पार्ट्स में भी रख सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ना यहाँ पे टर्न टेबल के ऊपर मैंने बोर्ड रखा है, इसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगा दिया है ताकि केक अच्छे से सेट हो जाए। लास्ट लेयर हम रखेंगे और इसको ना अपने कॉफ़ी शुगर सिरप जो हमने बनाया था उससे सोक कर देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, जो हमने चॉकलेट क्रीम बनाया था उसको क्रीम को अच्छे से ना ऊपर में लगा देंगे, ठीक है। और इतनी देर तक ना मैंने क्रीम को फ्रिज में रख दिया था ताकि क्रीम मेल्ट ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे से स्प्रेड करने के बाद ऊपर में मैंने थोड़ा सा चॉकलेट चिप्स डाल दिया। आप चाहो तो चॉकलेट क्रश करके भी डाल सकते हो, मतलब ग्रेट करके डाल सकते हो, ठीक है। इसके बाद ना सेकेंड लेयर रखेंगे। अब मेरा सेकेंड लेयर ना उठाते समय टूट गया था, तो क्या करेंगे, पहले तो इसको प्लेस कर देंगे, फिर ना थोड़ा सा साइड में क्रीम लगाकर इस तरह से जो टूटा हुआ लेयर है उसको भी लगा देंगे। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, केक बहुत ही परफेक्ट बनेगा, ठीक है। इसको भी मैंने सोक कर दिया और ना वापस से क्रीम की लेयर को लगा देंगे, ठीक है। और इसके ऊपर भी चॉको चिप्स डाल देंगे। अब देखिए, अगर आप बिगनर हैं तो आपको ना थोड़ी सी डिफ़िकल्टी होगी इन सब प्रोसेसेस को करने में, बट आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे ना आपको सब बहुत ही ईजिली आ जाएगा। तो ना आपको अगर बेकिंग पसंद है तो आप इसको छोड़िए नहीं, मतलब अगर आपको डिफ़िकल्ट लग रहा है तो ना आप इसको ट्राई करते रहिए, आपको बहुत मज़ा आएगा बेक करने में। मतलब केक ऐसी चीज़ है ना जो बच्चे भी बहुत ही पसंद से करते हैं, मतलब उन्हें भी बहुत अच्छा लगता है। सो ट्राई करते रहिए, बहुत ही अच्छा आप भी बना सकते हो।
ठीक है, तो यहाँ पर ना अब मैं क्रम कोटिंग कर रही हूँ। अब रुको रुको यार, बताती हूँ कि क्रम कोटिंग क्या होता है। केक से ना आप देख सकते हो साइड में छोटे छोटे से क्रम्स निकल के गिरते हैं। तो यहाँ पर ना एकदम थोड़े से क्रीम के साथ पहले हम केक को कवर कर देते हैं और 10 मिनट के लिए इसको फ्रिज में रख देते हैं ताकि जो क्रम्स है ना वो अच्छे से सेट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद ना इसकी फाइनल फिनिशिंग इस तरह से मैंने किया है। तो पाइपिंग बैग में क्रीम भर लेंगे और ना अच्छे से केक को क्रीम से कवर करेंगे। उसके बाद स्पैचुला से लेके स्प्रेड करेंगे। इसके बाद आप चाहो तो स्क्रैपर का यूज़ कर सकते हो या फिर इस तरह से पतले से किसी भी प्लास्टिक कार्ड का यूज़ करके या फिर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जो एक्सपायर्ड हो चुके हैं उनको सैनिटाइज करके भी आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो और ना एकदम अच्छे से क्लीन कर सकते हो। ठीक है, बहुत ही आसान सा स्टेप है। और जो भी एक्स्ट्रा ऊपर का क्रीम होगा स्पैचुला से इस तरह से लीजिएगा और एक हाथ में स्क्रैपर रखिएगा और ना इस तरह से एक्स्ट्रा क्रीम को निकाल लीजिएगा। बस ये हो गया है। अब ना यहाँ पर मैंने सोचा था फ्लावर बनाऊंगी, तो यहाँ पर जब मैं फ्लावर बना रही थी ना तो ये अच्छा नहीं बना, मतलब क्रीम क्या हुआ ना ड्राई हो गया था। तो मैंने दो बार ट्राई किया था बट क्रीम मतलब अच्छा नहीं गिर रहा था, तो मैंने क्या किया उसको हटा दिया। उसके बाद ना मैंने फिर क्रीम को एकदम अच्छे से बीट किया वापस से, स्पैचुला से ही मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया था। ठीक है, उसके बाद फ्लावर बनाया और फिर एकदम सही हुआ। मतलब मेरा क्रीम क्या हुआ था ना ड्राई हो गया था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा था, क्योंकि मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था तो कुछ ज़्यादा देर तक फ्रिज में रख दिया था इस वजह से। ठीक है, तो मैंने ना इसको मिक्स कर दिया और फिर एकदम सही हो गया। ठीक है, अब ना यहाँ पे चॉकलेट गनाश से मैं बाकी, बाकी जगह को ना कवर कर दूँगी। ठीक है, और ना साइड में ड्रिप्स भी बना दूंगी जिससे कि ये देखने में और अच्छा लगे। तो पूरे केक को जो बचा हुआ जगह है जहाँ पर, वहाँ पे गनाश से अच्छे से कवर किया। गनाश को कैसे बनाया मैंने, अच्छा तो यहाँ पर ना मैंने 50 ग्राम लिया था डार्क कंपाउंड चॉकलेट, उसमें 2 चम्मच डाला गर्म दूध, हल्का गर्म दूध डालना है। और यार उसके बाद मेल्ट होने तक आप इसको मिक्स करते रहिएगा, बस गनाश रेडी हो जाएगा। पाइपिंग बैग में फिल करके साइड में लगा दो। उसके बाद जो अपना डेकोरेशन बनाया था उसको भी साइड में लगा दिया है और जो थोड़ा सा बचा हुआ क्रीम था उसको भी मैंने एन वन नोज़ल के साथ इस तरह से बॉर्डर बनाया। अच्छा, ये जो फ्लावर्स बनाया ना ये भी एन वन नोज़ल के साथ बनाया था। वेट करके एक बार देख लेते हैं कि एक बहुत ही मस्त दिख रहा है और एकदम बेकरी स्टाइल वाला केक दिख रहा है।
लेकिन चलो यार इसको वेट करते हैं।
तो ये देखो यहाँ पे 770 ग्राम का हुआ है। आप भी ना इस तरह से घर पे केक बना सकते हो, एकदम सॉफ्ट है और मॉइस्ट है। आप मेरे कट करने के अंदाज से समझ सकते हो। और ना इसको एंजॉय करना आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये केक बहुत ही मस्त बना था, घर ने घर में सबने बहुत तारीफ़ किया था। सो, आप भी बनाओ, खाओ, मज़े करो। और हाँ, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। चलो मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक bye bye and thank you for watching this video.